नमस्कार मैं आपके साथ रोहिद IPL का 33 मुकाबला Sunriders हैदराबाद और दिल्ली कैपिटल्स के बीच दुबाई इंटरनेशनल स्टेडियम में खेला गया इस मैच में Sunriders हैदराबाद को दिल्ली कैपिटल्स के हाथो आट बिकेट से सिकस्त जिलने पड़ी वे इस हार के साथ ही केन विलियमसन की टीम के प्ले आफ में पहुँचने के उमीदे भी अब तूटने लगी है बहरहाल टीम को भले ही हार का सामना करना पड़ा हो लेकिन हैदराबाद की मिस्ट्री गर्ड इस बार सुर्ख्यों में आ गई है इस लड़की का नाम है काद्व्या मारन मैच के दोरान स्टेडियम में अपनी टीम को चियर करने में इन्होंने कोई कोर कसर नहीं छोड़ी जिसके बाद सोशल मीडिया पर इस मिस्ट्री गर्ल की तस्बीरे खुब वाइरल हो रही है अब खुबसूरत लड़की वाइरल हुई तो उसके बाद काद्व्या की तारीफ करने में सब जुड़ गए और ट्विटर पर कमेंट करने लगे ट्विटर यूजर डब्लू टीएफ गुरुजी नाम की यूजर ने लिखा मैंने हैदराबाद और दिल्ली का मैच इसी लड़की की वज़ा से देखा अब्दुल्लाह ने लिखा काव्या मारन इस इन दे स्टेडियम विधर गॉर्जियस लोग क्रिकेट रिकॉर्ड से ने लिखा क्रिकेट प्रसंसकों के लिए मैच की मुखवाद हैदराबाद की सहमालेक का अव्या मारन रही बता दें कि इस मैच में दिल्ली कैपिटल्स ने शांदार जीत दर्ज की थी पहले बल्लेबाजी करते हुए संराजर साहदाबाद ने केवल 135 रन बनाये थे वहीं लक्ष का पीछा करने उत्री दिल्ली कैपिटल्स के लिए शिखरधवन, श्रेस अईयर और रिशपन ने शांदार बल्लेबाजी की थी जिसके उजासे दिल्ली को आठ पिकेट से इस मैच में जीत मिली थी लेकिन ये मिश्ट्री गर्ल जो की संराजर साहदराबाद की सहमालिक मालिक है वो इस मैच में वाइरल हो गई और उनकी तस्बीरे शोशल मीडिया पर आग की तरह फैल गई है वैसे आप इस पूरी खबर पर क्या कहना चाहते हैं कमेंट कर हमें जरूर बताए